ये कचरा जो देख रहे हैं, ये कचरा नहीं, उधमपुर का सेल्फी पॉइंट है और काफ़ी
जैसे उधमपुर का नाम बदलकर कचरापुर रख देना चाहिए। स्वच्छ भारत अभियान की जगह इस अभियान का नाम गंदगी फैलाओ अभियान होना चाहिए। सीईओ की कुर्सी है, इसका नाम गंदगी फैलाओ अधिकारी, इनका नाम रख देना चाहिए।
हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, तुस थुहानू घबरान की जरूरत नहीं है, मैं आ गया, हून मैं देखना की करना। ऐसा इनको हार भी बर्दाश्त नहीं हुई और उसके बाद उनको वहां से उठाकर कुलचे के प्रेसिडेंट बनाना शुरू कर दिया, वहां कुछ नहीं बना। फिर वो वहां से उठे और फिर वो चले गए कि अब अभी उनको रेहड़ी फड़ियों का प्रेसिडेंट बनाना है। ओ यार, इन, इनको कौन कौन सा प्रेसिडेंट बनाना है? एक को तो म्युनिसिपैलिटी का वाइस प्रेसिडेंट बना दिया, दूस, दूसरे को व्यापार मंडल का प्रेसिडेंट बनाना चाहा, वो वहां खरा नहीं उतरा, उसको कुलचे का प्रेसिडेंट बनाया, कुलचे वालों ने दूसरे दिन बाहर निकाला।
सत्य कहेंगे, सत्य लिखेंगे, सत्य चलेंगे।
कचरा जो देख रहे हैं, ये कचरा नहीं, ये उधमपुर का सेल्फी पॉइंट है और काफ़ी युवक यहाँ पे आ रहे हैं और यहाँ पे अपनी सेल्फी खिंचा रहे हैं, क्योंकि इस तरह के ये जो ढेर हैं ये शायद आपको पूरे उधमपुर में देखने को मिलेंगे, लेकिन ये बहुत चर्चित सेल्फी पॉइंट बन गया। और मैं आपको बता दूं कि काफ़ी दिनों से ये मुद्दा जो है गरमाया हुआ है कि आखिरकार कब साफ होगा शहर उधमपुर। लेकिन हम अगर हर गली हर चौराहे पे जाएंगे तो ऐसे ही ढेर आपको गंदगी के और बदबू के देखने को मिलेंगे, जिससे ना जाने कितनी ही बीमारियां जो हैं वो फैल रही हैं। मैं बात करूं डेंगू की, जी हाँ, डेंगू का कहर भी इस समय काफ़ी बरप रहा है और लगभग 700 से ज़्यादा केसेस जो हैं ऑफिशियली रिकॉर्ड में वो उधमपुर शहर में दर्ज हो चुके हैं। उसके बावजूद भी जो प्रशासन है वो आंखें बंद करके सोया हुआ है और कचरा जो है वो इसी तरह यहाँ पे फेंके जा रहा है। मैं कुछ तस्वीरें आपको दिखाना चाहता हूँ कि जो डंपिंग पॉइंट था कचरे का, अब ये बन चुका है। ये देखिए, आप देख रहे होंगे कि किस तरह से एक म्युनिसिपल का जो ऑटो है वो यहाँ पे गंद फेंक रहा है और यही वो स्थान है, यहीं के बिल्कुल नज़दीक आप देखेंगे मीट मार्केट मार्केट है। और अब एक और बीमारी जो है वो बर्ड फ्लू, जी हाँ, बर्ड फ्लू का नाम भी सुनने में आ रहा है कि वो भी फैली फैली जा रही है और लोग यहीं से मीट लेते हैं और इस गंदगी से जब लोग गुजरते हैं और ये गंदगी का असर क्या उस मीट पे नहीं पड़ेगा? काफ़ी कुछ है इस गंदगी के ऊपर। हम बात करेंगे सामाजिक कार्यकर्ता अमन शर्मा से कि आखिरकार वो भी उधमपुर शहर में रहते हैं और इस तरह से जो कचरे के ढेर जो हैं वो दिनों दिन बढ़ते जा रहे हैं, इनका इनकी क्या प्रतिक्रिया है इन ढेरों के ऊपर, सेल्फी पॉइंट के ऊपर?
अरुण जी, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि चालीस साल मेरी उम्र हो चुकी है। मैं अपने पिताजी से भी बात करता रहता हूँ, बुजुर्गों से भी बात करता रहता हूँ। पिछले अस्सी साल के पीरियड के दौरान उधमपुर की इतनी दयनीय हालत आज तक कभी नहीं हुई जितनी इस वक्त जो प्रेजेंट सिचुएशन उधमपुर के अंदर चल रही है। गंदगी के ढेर, ढेर नहीं, गंदगी के पहाड़ आप हर तरफ, हर चौक चौराहे पर देख सकते हैं। मुझे तो लगता है कि जैसे मैं अभी किसी से बात कर रहा था कि अब वो टाइम आ गया जिस तरह यूपी में बाबा जी नाम बदल रहे हैं, जगहों के नाम बदल रहे हैं, अब समय आ गया कि उधमपुर में कुछ चीज़ों का नाम बदला जाए। जैसे उधमपुर का नाम बदलकर कचरापुर रख देना चाहिए। जैसे स्वच्छ भारत अभियान पूरे देश में चल रहा है, उधमपुर में खास तौर पर उस अभियान का नाम बदल देना चाहिए। स्वच्छ भारत अभियान की जगह इस अभियान का नाम गंदगी फैलाओ अभियान होना चाहिए। म्युनिसिपल जो काउंसिल उधमपुर है, इसका नाम बदलकर गंदगी फैलाओ विभाग रख रख देना चाहिए। और जो चेयरमैन साहब की कुर्सी है, जो म्युनिसिपल जो सीईओ की कुर्सी है, इसका नाम गंदगी फैलाओ अधिकारी इनका नाम रख देना चाहिए, क्योंकि ये अपनी ड्यूटीज़ निभाने में, अपना जो अपना जो कर्तव्य पूरे करने में पूरी तरह से विफल रहे हैं। पूरी तरह से मतलब पॉलिटिक्स की अगर आप बात करें तो अपनी कुर्सी के लिए जी जान लगा रहे हैं। हर दूसरे दिन जम्मू हाई कोर्ट जा रहे हैं, वकीलों पर लाखों रुपए खर्च रहे हैं, लेकिन पिछले छः महीने से लोगों को ये इन्होंने एक लारा लगा कर रखा है कि हमने मार में जगह एक्वायर की है, वहाँ पे हम ये प्लांट लगा रहे हैं, वो प्लांट लगा रहे हैं, ये गंदगी उठा कर वहाँ ले जाएंगे, सुई का प्लांट बंद पड़ा है उसको जल्दी शुरू कर रहे हैं, उसको ये करेंगे। आप पिछले छः महीने की अखबारें उठा लें, उसमें आपको रोज जोगेश्वर गुप्ता जी का बयान दिखाई देगा कि इतनी जल्दी ये होने वाला है, इतनी जल्दी ये होने वाला है। पर ज़मीन पर देखें, ज़मीन पर है तो ये गंदगी के पहाड़ हैं और कुछ नहीं है। और शर्म आती है मुझे ये कहते हुए कि हर रोज़ ये लीडर इसी जगह से गुजरते हैं। Heart of the city, heart of the city Gol market के पास ये डंपिंग स्टेशन बनाया गया है। शर्म आ जानी चाहिए आप लोगों को, नैतिक तौर पर आपको इस्तीफे देकर अपने घरों में बैठ जाना चाहिए।
जी, काफ़ी गंभीर आरोप अमन शर्मा जी ने लगाए हैं म्युनिसिपल कमेटी के ऊपर, चेयरमैन के ऊपर, सीईओ के ऊपर, और शहर का नाम जैसे उन्होंने बोला कि बदल देना चाहिए, ये कचरों का शहर होना चाहिए। वैसे ही जी हाँ, अगर हम हर गली हर चौराहे पे जाएं तो कचरा ही देखने को मिलेगा, तो फिर शहर का नाम कचरों का शहर हो तो उसमें बुराई क्या है। व्यापार मंडल के सदस्य भी हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं, सुनील गुड्डा जी। हम इनसे भी बात करना चाहेंगे क्योंकि आए दिन हम देखते हैं कि व्यापार मंडल की टीम जितेंद्र बरमानी जी की अध्यक्षता में आए दिन म्युनिसिपल से की टीम से भी मिलती रहती है और काफ़ी विभागों से मिलती रहती है। सर, पहले तो आपका स्वागत है हमारे चैनल पर।
शुक्रिया। आज जैसे आप देख रहे हैं कि आज गंदगी के ढेर जो लगे हुए हैं, आज ये आप देखिए मीट मार्केट की हालत आपके सामने है। हमने कई बार म्यूनसिपैलिटी में जाकर भी इनको चेताया और इनको कई बार इनको बताया कि इसको जहाँ से उठाओ, जहाँ से गंद उठाया जाए, और इन्होंने इसमें उठाने में बिल्कुल नाकाम रहे हैं। म्यूनसिपैलिटी की सारी नाकामी आज आपके सामने है। और ये लोग, जैसे अमन जी ने पहले भी आपको बताया कि आज म्यूनसिपैलिटी कमेटी सिर्फ सियासी सियासी रोटियां सेक रही है। वो आज अपनी कुर्सी बचाने के लिए कभी जम्मू के चक्कर, कभी दिल्ली के चक्कर, वो सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने में लगी हुई है, ना कि उनको ये हो रहा है कि हम उधमपुर की जनता के साथ क्या कर सकते हैं। आज आप देखिए आदर्श कॉलोनी की हालत देखिए, वहाँ पे क्या हालत है आज आदर्श कॉलोनी की, सड़कें उठाकर रखी हुई हैं, आदर्श कॉलोनी में बोलने वाला कोई नहीं है। आज उधर के म्युनिसिपल के जो काउंसलर हैं वो सोए हुए हैं, कुंभकर्ण की नींद सोए हुए हैं, और इतनी कुंभकर्ण की नींद सोए हुए थे, आज 6 महीने हो गए वो दिखे ही नहीं। 6 महीने से वो कहाँ गायब हो गए थे, उधमपुर की जनता उनको ढूंढ रही थी। आज वो 6 महीने के बाद आए हैं तो 6 महीने के बाद आकर उन्हें उधर गोल मार्केट का चक्कर चुक्कर लगाया और लोगों को, दुकानदारों को बेवकूफ़ बनाया, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। तुस थुहानू घबरान की जरूरत नहीं है, मैं आ गया हूँ, मैं देखना की करना, ऐसा कुछ नहीं है। लोगों को बेवकूफ़ बनाना बंद करो, क्योंकि उधमपुर की जनता जाग चुकी है। जैसे अमन जी ने अभी बताया कि उधमपुर को कचरा स्टेशन बना दिया है इन लोगों ने, और ये अभी भी सियासी रोटियां सेक रहे हैं। उधमपुर की जनता इनको कभी बर्दाश्त नहीं करेगी। जैसे आपने इन्हें देखा कि इन्होंने पिछले दिनों व्यापार मंडल की इलेक्शन करवाने के रखा और अपना बंदा वहाँ पे खड़ा किया, और उस इलेक्शन की हालत आपने देखी क्या हुए, पर इनको हार भी बर्दाश्त नहीं हुई। और उसके बाद उनको वहाँ से उठाकर कुलचे के प्रेसिडेंट बनाना शुरू कर दिया, वहाँ कुछ नहीं बना। फिर वो वहाँ से उठे और फिर वो चले गए कि अब अभी उनको रेहड़ी फड़ियों का प्रेसिडेंट बनाना है। और यार, इन, इनको कौन कौन सा प्रेसिडेंट बनाना है? एक को तो म्युनिसिपैलिटी का वाइस प्रेसिडेंट बना दिया, दूस-, दूसरे को व्यापार मंडल का प्रेसिडेंट बनाना चाहा, वो वहाँ खरा नहीं उतरा, उसको कुलचे का प्रेसिडेंट बनाया, कुलचे वालों ने दूसरे दिन बाहर निकाला। आज ये हालत है कि इन लोगों को बोलो सियासत छोड़ो और लोगों के काम करो, फोटो खिंचाना बंद करो, क्योंकि आपकी फोटो से सियासत नहीं चलेगी, लोगों से काम करने से सियासत चलेगी। और इस चीज़ के लिए मैं इनको दोबारा ये कहूँगा कि लोगों के बीच में जाएं, पर ये गंदी राजनीति करना बंद करें। जय हिंद, जय भारत, जय डुग्गर।
शुक्रिया। तो गंदी राजनीति करना बंद करें, फोटो ना खिंचवाएं, ये कहना है सुनील गुड्डा जी का। जी हम भी कहेंगे कि फ़ोटो खिंचवाना तो यहाँ सेल्फी पॉइंट पे आ जाएं, काफ़ी बढ़िया तस्वीर यहाँ पे आपकी खींची जाएगी। और जो शहर की जो हालात हैं, ये गंदी सियासत की भेंट चढ़ रही है और ये इसका जो पूरा नुकसान जो है वो जनता को हो रहा है। बीमारियाँ फैल रही हैं, आप देख रहे हैं बीमारियाँ जो हैं वो कितनी फैल रही हैं। डेंगू है, हमने कहा कि बर्ड फ्लू, जिस तरह से अब सुनने में आ रहा है कि बर्ड फ्लू भी अपने पैर पसार रहा है और ना जाने और कितनी बीमारियां इस गंदगी की वजह से शहर के लोगों को बर्दाश्त करनी पड़ रही हैं। हम भी चाहते हैं कि प्रशासन समय रहते अभी भी अपनी आंखें खोले और लोगों के बारे में सोचे। फिलहाल मुझे और मेरे कैमरामैन को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।